तो यारो कैसे हो, सब कुछ ठीक चल रहा है ना? और देखो मैंने इतनी सारी वीडियोस बनाई हैं, उनमें से कुछ वीडियोस के अंदर मैंने खुद बोला है कि मैं इस मूवी को या फिर सीरीज को देखते वक्त इमोशनल हो गया था, मुझे यहाँ तक रोना आ गया था। लेकिन ऐसा बहुत ही रेयरली हुआ है कि किसी मूवी या फिर सीरीज को देखते वक्त एक्चुअल में रोया हूं मैं। और इस बात को वीडियो के स्टार्टिंग में ही पॉइंट आउट करने की जरूरत इसलिए थी क्योंकि ये जो चीज रेयर है वो इस मूवी को देखते वक्त हो गई थी। हाँ, मैं खुद एडमिट कर रहा हूँ। और देखो जब मैंने your name recommend की थी ना, उसके बाद बहुत सारे लोगों ने वो मूवी देखी और उसके बाद उन्होंने मुझसे पूछा कि इसके जैसी और कोई मूवी है क्या अवेलेबल। अब मैं कंपेयर नहीं कर रहा हूँ your name और इस मूवी को क्योंकि उनके बीच में कोई सिमिलरिटी नहीं है, लेकिन अगर आपको your name पसंद आई थी ना तो फिर इसकी बहुत ज्यादा चांसेस है कि आपको ये मूवी भी पसंद आए। बस एक छोटा सा कैच है। अब देखो लॉकडाउन में तो मेजोरिटी लोगों की इनकम आ नहीं रही है, सारी चीज़ें बंद पड़ चुकी है, तो फिर ऐसे टाइम पे घर बैठ के पैसे कमाने का एक बहुत अच्छा ऑप्शन है बिनानी डॉट कॉम। तो इस वेबसाइट पे जाने के बाद रजिस्ट्रेशन प्रोसेस बहुत ईजी और मिनिमम सौ रुपये का डिपॉजिट करने के बाद आप किसी भी करेंसी जैसे कि डॉलर, पाउंड या फिर कमोडिटी में ट्रेड कर सकते हो। पेटीएम से पैसे डायरेक्ट ट्रांसफर कर सकते हो और बिनानी डॉट कॉम पे जाके इन्वेस्ट करना बहुत आसान है। जैसे अगर आपको लगा कि किसी कमोडिटी या फिर करेंसी जैसे कि डॉलर हो गया, उसका प्राइस ऊपर जाने वाला है, तो फिर आप बाय का ऑर्डर लगा देना और प्राइस ऊपर जाने के बाद सेल कर देना, आपको प्रॉफिट मिल जाएगा। और आप जितना भी रिटर्न इससे कमाओगे आप सीधा अपने पेटीएम अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हो। That's it. सिर्फ दो या तीन क्लिक से ही आप घर बैठे पैसे कमा सकते हो। तो फिर वेट क्या कर रहे हो, आज विजिट करना बिनानी डॉट कॉम। अगर आपने वीडियो का टाइटल ध्यान से रीड नहीं किया या फिर आप थोड़ा बहुत कंफ्यूज हो तो फिर मैं बोल देता हूं कि हाँ, इस रिव्यू के अंदर हम जिस मूवी की बात करने वाले हैं उसका नाम है I want to eat your pancreas. और pancreas जो है वो एक्चुअल में एक ह्यूमन ऑर्गन है। तो अब आप में से कुछ लोगों को ऐसा लग सकता है कि ऐसा कैसा पिक्चर का नाम रखा है कि वो एक इंसान के अंदर के कुछ चीज खाने की बात कर रही है और इसको देखते वक्त लोग इमोशनल कैसे हो रहे हैं। तो देखो सबसे पहली बात तो ये कि इस मूवी का टाइटल रीड करने के बाद जो इंप्रेशन आता है ना वो ऐसा कुछ भी नहीं है इस मूवी के अंदर। It's actually इसको लव स्टोरी नहीं बोल सकते क्योंकि इस मूवी के अंदर ऐसा स्पेसिफिक डायलॉग बोला गया है कि इस रिलेशनशिप को हम लोग लव स्टोरी नहीं बोल सकते, तो फिर मैं भी उसको लव स्टोरी बोल के तौहीन नहीं करना चाहता उसकी। स्टैंडर्ड देख रहे वर्ड्स का, तौहीन। लेकिन इस मूवी की स्टोरी के बारे में इस वीडियो के अंदर बता के मैं ज्यादा मजा स्पॉइल नहीं करना चाहता क्योंकि आप उस चीज को जितना फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस लोगे ना उतना ज्यादा अच्छा। बस एक वार्निंग दे देता हूँ कि साइड में टिश्यू का बॉक्स या फिर रुमाल तो लेके ही बैठना है, क्योंकि वो बात जो मैंने इस वीडियो के इंट्रो में बोली थी ना कि एक्चुअल में मैं मतलब मुझे खुद को बिलीव नहीं हो रहा था उस टाइम पे कि मैं रो क्यों रहा हूँ, मैं हंस क्यों रहा हूँ, हंसना नहीं चाहिए इस बात पे। और ये वाला जो क्वेश्चन है ना उसका आंसर मैं नेक्स्ट डे तक ढूंढता रहा कि मतलब मैं क्यों रो रहा हूँ, मूवी देखते वक्त क्यों रो रहा हूँ। मे बी इसके स्टोरी के साथ कुछ एक थोड़ा ज्यादा पर्सनल कनेक्शन जुड़ गया था मेरा, या फिर सिर्फ इमेजिन करना कि किसी इंसान के साथ वैसा होगा। आज मैं यहाँ पे बैठ के सोच रहा हूँ ना तो फिर शायद मुझे आंसर मिल चुका है उस क्वेश्चन का कि मुझे रोना क्यों आ गया था ये मूवी देखते वक्त, और वो आंसर कुछ ऐसा है कि इस मूवी के अंदर लाइफ को लेकर जो फिलोसफी बताई गई ना, उससे शायद ज्यादा रिलेट कर पाया मैं और वो बात मुझे ज्यादा हिट हुई। छोटा सा एग्जांपल दे देता हूँ मूवी से रिलेटेड कि समझो कोई एक इंसान है जिसको पता है कि वो दो महीने में मरने वाला है कोई एक बीमारी के कारण, तो वो ऐसा सोचता है कि इन दो महीनों के अंदर वो अपनी जिंदगी जितनी हो सके उतनी ज्यादा जी ले। लेकिन अगर आप सोचने जाओगे ना तो ये वाली जो कंडीशन है वो सबके ऊपर अप्लाइड है, क्योंकि किसी को भी नहीं पता कि वो कल का दिन दिखेगा या नहीं दिखेगा। फिर भी वो प्लान्स आगे ढकलता है, जैसे वो मान के चलता है कि वो जीने वाला है, और स्पेशली आज मैं जिंदगी जीना भूल जाता है। बस मैं आपको सिर्फ एक एडवाइस दूंगा कि I want to eat your pancreas देखने से पहले इस मूवी के अंदर जो डायलॉग्स है ना उसके अंदर आपको उसके ऊपर आपको बहुत ज्यादा ध्यान से फोकस करना है, क्योंकि इस मूवी के अंदर जो फिलोसॉफी बताई गई ना वो अगर आपको क्लिक हो गई इसके स्टार्टिंग के आधे घंटे में तो रो दोगे। कितना भी माचो मैन बनने की कोशिश करो रो दोगे, क्योंकि यार इस मूवी का जो लास्ट का आधा घंटा है ना वो इतना ज्यादा हार्ड हिटिंग था, और जिस पॉइंट पे मूवी खत्म हुई ना वो थोड़ा बहुत अलग लग सकता है आप में से कुछ लोगों को, लेकिन वो समझने के लिए मैं आपको क्लियर बता दूं कि ये जो मूवी है ना वो कोई एक लव स्टोरी नहीं है, कोई रोमांस नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है। ये सिर्फ एक लड़के की कहानी है जिसने खुद को बाकी दुनिया से कट कर लिया। वो दिन भर बुक्स में ही घुसा रहता है, उसको फ्रेंड्स बनाने से कोई लेना देना नहीं। ये जो उसका माइंडसेट है ना वो कैसे चेंज होता है ये पूरी स्टोरी दिखाई गई है, और इसी से रिलेटेड जो एंड है वो एकदम अप्रोप्रिएट है। बस है ना इस वीडियो के इंट्रो में जो मैं कैच की बात कर रहा था ना वो सिर्फ इतना है कि इस मूवी को देखते वक्त आपको इसके स्टार्टिंग के एक आधे घंटे में थोड़ा बहुत पेशेंस रखना है, क्योंकि जैसा मैंने थोड़ी देर पहले बोला कि ये मूवी इस लड़के की कहानी है और ये जो है ना वो प्रैक्टिकली एक बोरिंग बंदा है। तो जब तक ये मूवी के स्टार्ट में बोरिंग का बोरिंग रहेगा, स्टोरी में उतना ज्यादा इंटरेस्ट आपको शायद ना आए। मुझे तो आया था क्योंकि मैं डायलॉग पे फोकस कर रहा था। एडवाइस इतनी ही दूंगा कि मूवी देखने के लिए रश मत करना, आराम से ठंडे दिमाग से बैठ के मूवी देखना है। स्टार्ट अगर आपको थोड़ा बहुत स्लो लग रहा होगा तो फिर वहां पे पेशेंस रखना। मूवी के मिड पॉइंट के बाद आपने जितना भी सब कुछ पेशेंस रखा है ना उसके फल आपको मिलेंगे। क्या चीजी लाइन मार रहा हूँ यार मैं। इस मूवी के अंदर का म्यूजिक बहुत अच्छा था, उसी के साथ साथ एनिमेशन भी पसंद आया मुझे, लेकिन इसकी जो फिलोसफी है ना जिसकी मैं बात कर रहा हूँ कि जो कैरेक्टर दिखाया है, स्टोरी के जो दोनों लीड हैं उनके, और मूवी के अंदर जब वो पॉइंट आएगा ना इस इंसान की दुनिया पूरी बदल जाएगी, वो मतलब सोच के ही मुझे चिल्स आ रहे हैं। लेकिन हर बार की तरह इस मूवी को देखना थोड़ा ज्यादा मुश्किल है क्योंकि ये नेटफ्लिक्स पे अवेलेबल तो है लेकिन इंडिया में नहीं। देख लो अगर वीपीएन लगाने के बाद आपको ये अवेलेबल हो जाए नेटफ्लिक्स ऊपर तो, तो ठीक है, वरना तो फिर जुगाड़ लगाना पड़ेगा। मैंने इस मूवी को जापानीज में देखी थी इंग्लिश सबटाइटल के साथ, शायद इसीलिए इसका इफेक्ट थोड़ा ज्यादा हुआ मेरे ऊपर, क्योंकि जब सबटाइटल्स के साथ हम लोग देखते हैं तब ध्यान तो नीचे रहता है, लेकिन जो हम लोग डायलॉग्स रीड करते हैं ना वो खुद के तरीके से रीड करते हैं, कोई सामने वाला नहीं बोलता हमको। और शायद इसलिए इस मूवी ने थोड़ा ज्यादा इंपैक्ट किया मेरे ऊपर, क्योंकि मैं अपने फीलिंग्स के हिसाब से इसको रीड कर रहा था। तो मेरा रिकमेंडेशन रहेगा कि आप भी इसको ओरिजिनल लैंग्वेज में ही देखो, अगर नहीं चलता तो फिर आप इंग्लिश में देख सकते हो। hindi इसका अवेलेबल शायद 99% नहीं होगा। मैं बहुत ज्यादा खुश हूँ कि मुझे ये मूवी देखने मिली। आप में से जिन लोगों ने भी सजेस्ट किया था उनका थैंक यू।
धन्यवाद दिल से। और अगर अभी तक आपने नहीं देखी तो फिर अभी मैं आपको सजेस्ट करता हूँ कि अगर आपने अभी तक ये मूवी नहीं देखी है तो फिर ज़रूर देख लेना। और देखो हालत मेरी ऐसी है ना कि मैं तो ये रिव्यू बनाने चला था, लेकिन अभी यहाँ पे बैठ के मैं जब भी उस मूवी के बारे में सोच रहा हूँ ना तो फिर पता नहीं क्यों ये रिव्यू वीडियो बनेगा या कुछ और, रिव्यू के बदले शायद रिकमेंडेशन वीडियो बन गया हो, तो वही समझ के रिकमेंड कर रहा हूँ मैं, मूवी देख लो। अगर आपने पहले ही देख ली है तो फिर क्या आप रोए थे मूवी देखते वक्त, ये नीचे कॉमेंट सेक्शन में बताना। और आपको क्या लगता है वो क्या फैक्टर था जिसके कारण आपको रोना आया, नहीं आया, आपको मूवी पसंद नहीं है तो फिर वो भी बता सकते हो। मूवी को और इस रिव्यू को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना, देखते हैं कितने लोग हैं जो खुद को होल्ड कर पाते हैं। Instagram हैंडल में वहां पे भी मूवीज और सीरीज के रिकमेंडेशन देता हूँ, आप मुझे वहां पे फॉलो कर सकते हो। मैं और क्या बोलना रह गया था, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जो मतलब यूट्यूब पे वीडियो बनाना मतलब यही हो गया ना, नींद में भी यही बोलना पड़ता है कि लाइक कर देना, चैनल को शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना, फिर भी बहुत लोग नहीं करते। मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। कि इसके अंदर लाइफ को लेकर जो फिलोसफी बताई गई है ना, शायद उससे ज़्यादा। <coughs>